दोस्तों वेसे तो आपने सोशियल मीडिया पर शराप पीकर लोगों को तरह तरह के करतब करते हुए वीडियो बहुत देखे होंगे लेकिन इस शक्स ने शराप के नशे में जो काम किया है उसके बारे में जानकर आप हैरान हो सकते हैं उत्तर प्रदेश के इटा जिले में शराप के नशे में दूद एक शक्स को जब साप ने काटा तो गुस्से में उस युवक ने साप को दातों से चबा कर उसके टुकडे टुकडे कर दिये जी हाँ दोस्तो इस गटना के बाद से पूरे इलाके में हडकंप मच गया और सोशिल मीडिया पर खबर वाइरल हो गई हाला कि साप को दातों से चबाने के बाद युवक वही पर बेहोश होकर गिर गया जिसके बाद परीजन उसे अस्पताल ले गए जहां उसकी हालत बहुत ही नाजुक बनी हुई है इटा जिले के अस्त्रोली गाव में रहने वाले राजकुमार के घर पर रवीवार को कारेक्रम था उस दोरान काफी महमान आये हुए थे जिन्होंने शराब पी हुई थी तबी वहाँ पर एक साप नजर आया साप को देखते ही गतना सल पर मुझूद सभी लोग खड़े हो गए और इधर उधर भागने लगे तो कुछ लोग साप को मारने पहुँच गए नशे की हालत में राजकुमार ने साप पर हमला बोल दिया इस दोरान साप ने राजकुमार को काट दिया जिसके बाद गुस्से में आकर राजकुमार ने साप को हाथ में पकड़ा और दांतों से काट कर उसके चार टुकड़े कर दिये राजकुमार की इस हरकत को देखकर सभी लोग हैरान रह गए घटना के थोड़ी ही देर के बाद राजकुमार की तब्यत बिगड़ने लगी और वो वही पर बेहोश होकर गिर गया इसके बाद घर के लोग उसे अस्पताल ले गए और चिकित सको ने बताया है कि अभी राजकुमार अंडर उब्जवेशन है तो दोस्तो आपको इस वीडियो में से कौन सी बात सबसे ज़्यादा पसंद आई आप हमें कमेंट करके जरूर बताएगा और आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक किजिए, शेर किजिए और हमारी चैनल को सबस्क्राइब किजिए ताकि हर एक इंट्रेस्टिंग वीडियो आप तक पहुँचते रहे थेंक यू सो मच